तो स्वांते को हमने पढ़ा शांति और पाबो को पाओ, तो मेडिसिन खाओ शांति पाओ, मेडिसिन खाओ शांति पाओ, मेलोडी खाओ खुद जान जाओ। याद रहेगा भैया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि मेडिसिन का नोबेल पुरस्कार किसने जीता। तो ये जीता है स्वांते पाबो ने, और इनको जीनोम और मानव विकास से संबंधित रिसर्च के लिए इस बार का मेडिसिन का नोबेल पुरस्कार मिला है। अच्छा, आपसे एक सीधा साधा सा प्रश्न पूछता हूं कि हम मेडिसिन कब खाते हैं? आप कहोगे जब हम बीमार होते हैं या जब हम दर्द में होते हैं, पेन में होते हैं, तो मेडिसिन खाते हैं। और आप नोटिस करना मेरी बात को, जब भी आप बीमार या दर्द में होते हो ना, तो आपके पास कितनी ही दौलत, कितना भी पैसा क्यों ना हो, कितनी भी बड़ी पोस्ट हो, बंगला, दौलत, गाड़ी, सब कुछ क्यों ना हो, आप खुश नहीं रहते। आपका मन अशांत रहता है, सारा ध्यान उस दर्द पे रहता है। बस एक ही बात सोचते हो कि कैसे भी करके ये दर्द चला जाए। सही कह रहा हूं भाई, जो फैक्ट है वो फैक्ट है। और फिर आप उस दर्द को भगाने के लिए क्या करते हो? मेडिसिन खाते हो। और जब आप मेडिसिन खाते हो तो वो दर्द चला जाता है और आपके मन को शांति मिलती है, आपके शरीर को शांति मिलती है। तो आपने शांति पाने के लिए क्या किया? मेडिसिन खाई। तो आप ऐसे बोल सकते हो ना कि मेडिसिन खाओ शांति पाओ, मेडिसिन खाओ शांति पाओ, मेलोडी खाओ खुद जान जाओ। तो अब जब आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि मेडिसिन का नोबेल पुरस्कार किसे मिला, तो आपको फटाक से याद आएगा और आप छटाक से आंसर कर दोगे कि मेडिसिन खाने से हमें शांति मिलती है, तो मेडिसिन खाओ शांति पाओ। देखो स्वांते पाबो है तो स्वांते को हमने पढ़ा शांति और पाबो को पाओ, तो मेडिसिन खाओ शांति पाओ, मेडिसिन खाओ शांति पाओ, मेलोडी खाओ खुद जान जाओ। याद रहेगा भैया। और अगर आप में से कोई इस वीडियो को वेरी फर्स्ट टाइम देख रहा है तो मैं आपसे सिर्फ इतना सा कहूंगा, आप अपनी जिंदगी के कीमती 10 मिनट मुझे दे दो। मुझे बस आपके 10-12 मिनट चाहिए। ये सारे नोबेल पुरस्कार के जितने भी 6 फील्ड हैं उसके सारे नाम आपको याद हो जाएंगे, ये मेरी गारंटी है। और ये गारंटी मैं कैसे दे रहा हूं, अभी वीडियो को आप लाइक मत करना, मैं खुद कह रहा हूं लाइक मत करना, ना लाइक करो ना शेयर करो। मुझे पता है इसको बनाने में मैंने बहुत मेहनत की है और अगर इंसान मेहनत करता है तो अप्रिसिएशन भी चाहता है, लेकिन मैं आपसे कह रहा हूं आप कुछ मत करो। वीडियो के लास्ट में इन सभी का टेस्ट मैं आपसे लगवाऊंगा, उन सभी के उत्तर आप खुद ही लगाओगे। और अगर आप सारे क्वेश्चंस का आंसर बिल्कुल राइट करते हो, वो भी बिल्कुल कम समय में, और अगर आपको मन से खुशी मिलती है लास्ट में, तब आप मेरी मेहनत को अप्रिशिएट कर सकते हैं, तब आप इस वीडियो को लाइक जरूर करेंगे और एक नहीं 10 लोगों को शेयर करेंगे। इतनी गारंटी मैं आपसे ले रहा हूं। तो बस 10-12 मिनट तक मुझे चुपचाप सुनते जाओ, कहानी की तरह सुनते जाओ बस। फिर आपको एग्जाम टाइम तक इसको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि डेली current affairs आप देखते होंगे तो वहां पे भी हम बार बार इसको रिवाइज करेंगे, तो मैं भूलने तो आपको दूंगा नहीं। चलो अगला वाला देखते हैं। अच्छा, अब हम लोग बात करेंगे अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार की, यानी कि इकोनॉमिक्स। और अर्थशास्त्र से आप लोग क्या समझते हो कि ये कहीं ना कहीं रिलेटेड होगा पैसे से, पैसे से संबंधित होगा ये। और आज के टाइम पे आप लोग क्या देख रहे हो, हर जगह मारामारी चल रही है पैसे के लिए, लोग एक दूसरे को मार रहे हैं पैसों के लिए। आए दिन अखबारों में पढ़ते हैं, इसने इसको मार दिया 5 रुपए के लिए, इसने उसको मार दिया 500 रुपए के लिए। और मारने को ही इंग्लिश में क्या कहते हैं, die, D I E die. बस यही हमारी ट्रिक है। देखो 3 लोगों को मिला ये अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार, पहले नाम देख लो, बेन बर्नानके, डगलस डायमंड और फिलिप डायबविग। अब आप देखो इन दोनों के नाम में क्या आ रहा है, डाई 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 मतलब मारना या मरना, और एक दूसरे को लोग मार क्यों रहे हैं? पैसे के लिए। यहाँ पे पैसे की जगह क्या आ गया? डायमंड। वैसे तो आप यूं ही याद रखना कि जिस भी नाम में डाई आ रहा होगा, बिना सोचे समझे आपको लगा देना है। लोगों ने एक दूसरे को मार दिया किसके लिए? पैसों के लिए। पैसे से संबंधित है अर्थशास्त्र, मतलब इन दोनों को मिला है अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार। लेकिन हमारी हमारी कहानी जमाने के लिए हम क्या कर देते हैं, ये देखो डायमंड पूरा का पूरा डायमंड ही आ गया, इतना सिंपल बना दिया। तो, तो डायमंड के लिए लोग एक दूसरे को मार रहे हैं, इसीलिए सरकार ने क्या किया, इस डायमंड पे बैन लगा दिया।
मित्रों, मेरा प्यारा देशवासियों, आज शाम छह बजे से आपके पाँच सौ रुपए के नोट पे,
अरे मोदी साहब पांच सौ रुपए के नहीं, डायमंड पे बैन लगाना है, डायमंड पे।
अरे लगा रहना यार, अच्छा डायमंड पे बैन लगाना है। मित्रों, मेरा प्यारा देशवासियों, आज से आपके इस डायमंड पे बैन लगा दिया जाता है। मेरा प्यारा भाई और बहनों, आपको यह वीडियो अच्छा लगा कि नहीं लगा? अरे लगा कि नहीं लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा तो ऐसे अपने मित्रों के साथ में शेयर जरूर कीजिएगा।
तो फिर जाके सरकार ने डायमंड पे बैन लगा दिया ताकि लोग एक दूसरे को मारे नहीं। तो कहानी, कहानी बिल्कुल साफ है, जिस भी नाम में आपको डाई दिख जाए उसको मिलेगा अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार। और लोग एक दूसरे को डाई क्यों कर रहे हैं? डायमंड के लिए, इसलिए सरकार ने डायमंड को ही बैन कर दिया। तो बैन से बन जाएगा बेन बर्नानके, डायमंड तो आ ही गया, और ये फिलिप डायबविग, यहाँ पे भी डाई आ गया। और इन तीनों को बैंकों और वित्तीय संकटों पर शोध के लिए इस बार का अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिला है। अगला वाला हम देखते हैं। अगला अगर साहित्य यानी कि लिटरेचर में बात करेंगे किसे मिला इस बार का नोबेल पुरस्कार, तो फ्रांसीसी लेखिका है एनी एर्नॉक्स। अच्छा, लिटरेचर मतलब यहाँ पे हम कहीं बात तो नहीं कर रहे पढ़ाई लिखाई की, जैसे हम इकोनॉमी का देखेंगे तो वहां पे पैसों की बात होती है, उसी तरह से जब हम साहित्य यानी कि लिटरेचर की बात कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं पढ़ाई लिखाई की बात चल रही है। तो लिटरेट मतलब इसका संबंध है पढ़ाई लिखाई से। तो मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है कि अगर आप पढ़े लिखे हो तो आप अपने जीवन में कुछ भी कर सकते हो। और जब से ये यूट्यूब आया है ना, हर कोई पढ़ रहा है, और यूट्यूब ने तो एक नया रिवॉल्यूशन सा ला दिया। जैसे अगर कोई डांस करना चाहता है तो यूट्यूब खोलेगा, डांस सीख लेगा, तो मतलब एनीबडी कैन डांस। कोई खाना बनाना चाहता है तो यूट्यूब खोलेगा, खाना बनाना सीखेगा, तो मतलब एनीबडी कैन कुक। कोई उड़ना चाहता है, उड़ना सीखेगा, anybody can fly, anybody can do anything. उसी तरह से आज गांव-गांव में बच्चे पढ़ पा रहे हैं, तो एनीबडी कैन स्टडी, पढ़ पा रहे हैं मतलब लिटरेट हो पा रहे हैं। Anybody can literate, anybody can literature, anybody can साहित्य, एनीबडी एनीबडी एनीबडी।
Anybody else? बात समझ में आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूं? तो मतलब आज के टाइम पे कोई भी बंदा साहित्य लिख सकता है, साहित्य को पढ़ सकता है, कोई भी मतलब कोई भी, एनीवन एनीबडी। तो आ गया ना हमारा आंसर। तो साहित्य आपसे पूछेंगे, साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे मिलेगा? जो साहित्य को पढ़ सकता है, जो साहित्य को लिख सकता है। और कौन लिख सकता है? कोई भी, कोई भी साहित्य को पढ़ सकता है, कोई भी लिख सकता है, एनीबडी। तो एनी से ही हमने हमारा ट्रिक बना लिया, any any any. Any doubt? No sir. चलो बढ़ते हैं फिर आगे। अब हम बात करेंगे शांति के नोबेल पुरस्कार की, यानी कि पीस प्राइज की। और आप देखोगे जितने भी क्षेत्रों में ये छह क्षेत्रों में दिए जाते हैं उसमें पीस वाला सबसे इंपॉर्टेंट होता है। तो इस बार ये एक व्यक्ति को और दो संगठनों को, ऑर्गेनाइजेशंस को मिला है। कौन कौन है वो? तो एक तो बेलारूस के एलेस बियालियात्स्की और एक रूसी मानवाधिकार संगठन है मेमोरियल और एक यूक्रेनी मानवाधिकार संगठन है सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज। अच्छा, आप लोग नोटिस करोगे कि आज की भागदौड़ भरी जिंदगी में सब लोग टेंशन में है। कंपटीशन की टेंशन है, एग्जाम की टेंशन है, फिर जॉब की है, फिर शादी की, फिर बच्चों की, ये सब टेंशन ही टेंशन ही तो है। हमारे जीवन में पीस नहीं है, शांति नहीं है। अभी तो सोच रहे हैं कि भैया जॉब मिल जाए, फिर सोचोगे कि वो मिल जाए, फिर सोचोगे कि वो हो जाए, मतलब सेटिस्फाइड नहीं रहेंगे, मतलब शांति नहीं रहेगी मन में। तो मतलब मैं कह दूं, हम जैसे मिडिल क्लास लोगों की जिंदगी में शांति नहीं है, तो फिर शांति कहाँ है? तो शांति है अमीरों के पास, अमीर जो महलों में रहते हैं। और आप देखना जो लोग महलों में रहते हैं उनकी मेमोरी भी आपसे तेज होती है। क्यों? क्योंकि उनके पास हमारी तरह छोटी छोटी टेंशन्स नहीं होती ना, जैसे कॉपी भर गई, पेन गुम गया, बनियान फट गई, चप्पल टूट गई, गैस खत्म हो गई, वगैरह वगैरह। वो पैलेस वाले लोग हैं, वे इन सब चीजों से स्वतंत्र हैं, उन्हें बस अपने काम पे फोकस करना है, इसलिए उनकी मेमोरी हमसे ज्यादा होती है। बस बन गई ट्रिक। अब जैसे कि एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा कि पीस का नोबेल पुरस्कार किसे मिला है, अब आप सोचोगे यार पीस तो हमारे जिंदगी में तो है ही नहीं पीस, फिर किसकी जिंदगी में है? जो लोग महलों में रहते हैं, महल यानी कि जो पैलेस में रहते हैं, महल को पैलेस बोलते हैं, जो पैलेस में रहते हैं, बड़े बड़े पैलेस में रहते हैं, ये बड़े बड़े पैलेस। और जो लोग पैलेस में रहते हैं उनकी मेमोरी भी शार्प रहती है, दिमाग तेज रहता है। क्यों? क्योंकि वो स्वतंत्र हैं, आजाद हैं। और स्वतंत्र को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? लिबर्टी। यहाँ पे स्वतंत्र को हम इंग्लिश में बोलेंगे लिबर्टी। तो मतलब आपकी चेन बनती जा रही है और आंसर आते जा रहे हैं। देखो अब नाम देखो यहां से, हम जब current affairs पढ़ते हैं तब भी मैं आपको कहता हूं चीजों को लिंक करके याद करो, चेन बना करके याद करो। एक पकड़ लोगे ना हिस्सा चेन का, आगे बढ़ते जाओगे। जैसे कि पीस का, पीस हमारे जीवन में ना है, किसके जीवन में है? जो लोग जीवन में है, जो लोग बड़े हैं, महलों में रहते हैं, पैलेस में रहते हैं। तो पैलेस से एलएस, इनके नाम में आपको एलएस पैलेस आएगा, तो एलएस पकड़ लिया आपने। और जो लोग पैलेस में रहते हैं उनकी मेमोरी भी अच्छी रहती है, तो मेमोरी से ये संगठन आ गया मेमोरियल। और मेमोरी क्यों अच्छी है? क्योंकि वो छोटी छोटी बातों से स्वतंत्र है, बस अपना काम पे फोकस करना है उनको। और स्वतंत्र को हमने क्या बोला यहाँ पे?
लिबर्टी, लिबर्टी मतलब स्वतंत्र, तो यहाँ पे लिबर्टीज आ गया, सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज। तो आपको चीजों को चेन बनानी है, चेन बननी चाहिए। मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था कहानी तो आप बहुत सारी बना सकते हो। मैंने भी जब ये ट्रिक बनाई तो इससे पहले कुछ और ट्रिक बनाई थी, लेकिन ट्रिक तो बन गई थी अच्छी खासी, लेकिन मैं उसको कनेक्ट नहीं कर पा रहा था पीस से। कहानी याद कर लोगे लेकिन कनेक्शन ही नहीं हो पाएगा कि यार इसका संबंध किससे है, कि ये मेडिसिन का है कि फिजिक्स का है, पीस का है, लिटरेचर का है, किसका है। तो वो चेन बननी चाहिए, चेन बनेगी तो आंसर तक आराम से पहुंच जाओगे। अभी रुक जाओ, बस उतावले मत हो, दो और रह गए, फिर हाथों हाथ आपका टेस्ट लूंगा और आपको खुश करके भेजूंगा। अगला देख, अच्छा अब हम लोग बात करेंगे रसायन यानी कि केमिस्ट्री के नोबेल पुरस्कार किसको मिले। तीन लोगों को मिले, एक है कैरोलिन बर्टोजिक, एक है मॉर्टन मेल्डाल और एक है बेरी शार्पलेस। और ये पुरस्कार इन्हें क्लिक केमिस्ट्री और बायो ऑर्थोगोनल केमिस्ट्री के विकास के लिए दिया गया। अब मैं आपको इनकी ट्रिक बताऊं उससे पहले एक आवश्यक बात सुन लो। ये जो बैरी शार्पलेस है इनका नाम आपको जरूर याद रखना है, इसमें कोई ट्रिक नहीं, कोई बहाना नहीं, नाम याद रखना है तो रखना है। क्या नाम है? मेरे साथ तीन बार बोलेंगे, क्या नाम है? बेरी शार्पलेस। क्या नाम है? बेरी शार्पलेस। बोलो बेरी शार्पलेस, बेरी पिया। अब क्यों नाम याद करना है भाई? क्योंकि जब से नोबेल पुरस्कार देना शुरू हुए 1901 से और आज हो गया 2022, जितने भी लोगों को नोबेल पुरस्कार मिला है उसमें ये मात्र पांचवें व्यक्ति बने जिन्हें दूसरी बार नोबेल पुरस्कार मिल रहा है। तो आप देख लो कितना इंपॉर्टेंट नाम है। क्या नाम है? बेरी शार्पलेस। बेरी शेमलेस मत कर देना, बेरी शार्पलेस है। और अभी तक केवल एकमात्र व्यक्ति थे फ्रेडरिक, जिन्हें केमिस्ट्री में अभी तक दो बार दो बार नोबेल पुरस्कार मिला था, लेकिन अब ये बन गए हैं बेरी शार्पलेस, दूसरे ऐसे व्यक्ति जिन्हें दो बार केमिस्ट्री का नोबेल पुरस्कार मिला। एक बार मैं पांचों के नाम आपको बता देता हूं ताकि आपके नॉलेज में रहेंगे। एक है मैडम क्यूरी, इन्हें एक बार फिजिक्स का एक बार केमिस्ट्री का मिला। एक जॉन बार्डीन है जिन्हें दो बार फिजिक्स का मिल चुका है, एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें दो बार फिजिक्स का मिला है। एक मैंने आपको बताया अभी फ्रेडरिक सेंगर, दो बार केमिस्ट्री का, और अब ये बन गए बेरी जिन्हें दो बार केमिस्ट्री का मिल गया। एक बार मिला था इन्हें सन 2001 में और एक अभी 2022 में मिला। और एक है लीनस पॉलिंग जिन्हें एक बार केमिस्ट्री और एक बार शांति का नोबेल पुरस्कार मिला। अब ये तो हो गई ज्ञानवर्धक बातें, अब हम हमारी बात करते हैं। अच्छा देखो, जब भी आप कोई मोटिवेशनल वीडियो देखते हो या मूवी देखते हो तो आपके अंदर भी एक मोटिवेशन जागता है, चाहे दो मिनट के लिए जागे लेकिन जागता तो है ना कि यार अपने को भी करने का है, अपने को भी अब तो करने का है, माँ बाप का नाम रोशन करने का है। तो जब मैं आपको अब ये बेरी शेमले बेरी शार्पलेस के बारे में बता रहा था तो आपके अंदर भी आया कि अरे सर अपन भी, भी करेगा, अपन भी बनेगा कैंडीमैन। मुझे भी सर ऐसा कुछ बताओ, कुछ खाने का कुछ पीने का दे दो कि हमारा भी दिमाग शार्प हो जाए। आप मुझसे कह रहे हो कि मेरे को भी कुछ ऐसा खाने का पीने का कुछ दे दो कि हमारा भी दिमाग एकदम शार्प हो जाए, ताकि फिर जो भी एग्जाम दें, जिस भी फील्ड में जाएं, हर फील्ड में हम मेडल जीतें, नंबर वन आए। तो मैंने कहा अच्छा दिमाग शार्प करना है, आपने कहा हाँ करना है। तो मैंने कहा जो बोलूंगा वो करोगे? आपने कहा हाँ करेंगे पक्का।
अरे केरोसिन ला तो रहे। आप कहोगे अरे सर केरोसिन का क्या करना है? कुछ नहीं करना, दो दो चम्मच पीना है, दो चम्मच सोने के बाद, दो चम्मच उठने के पहले पीना है, दिमाग शार्प हो जाएगा दो दिन में। आप कहोगे नहीं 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 नहीं, केरोसिन नहीं, केरोसिन नहीं पी पाएंगे। तो फिर मैंने कहा केरोसिन नहीं पी सकते तो मैं केमिस्ट्री के लैब में गया और आपके लिए क्लोरीन लेकर के आ गया। क्या लेके आ गया? क्लोरीन लेकर के आ गया। क्लोरीन कहाँ मिलती है? केमिस्ट्री के लैब में। अब मैंने कहा क्लोरीन तो पी लोगे या इसमें भी नखरे हैं? आपने कहा पी लेंगे, बढ़िया। अब जब आपने वो क्लोरीन पी तो आपका दिमाग शार्प हो गया, आप बहुत इंटेलिजेंट हो गए और आप हर फील्ड में मेडल लेके आने लगे। Gold medal, silver medal, bronze medal, ये मेडल, वो मेडल। पिक्चर समझ में आई? अब मैंने आपको स्टार्टिंग में बोल दिया था केमिस्ट्री में एक नाम आपको जरूर याद रखना है, कौन सा? बेरी पिया का, बेरी शार्पलेस का। ये नाम तो आपको याद रहेगा, जब भी केमिस्ट्री पूछेगा ये नाम तो आपको याद रखना है भैया, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट नाम है। देखो इतना आपको करना पड़ेगा। और जब आपको शार्पलेस नाम याद हो गया तो आगे की कहानी तो ऑटोमेटिक बन जाएगी। शार्प बनना है आपको भी, तो सर ने क्या कहा था, शार्प बनने के लिए क्या करो, केरोसिन पियो या फिर क्लोरीन पी लो। और जब आप पियोगे तो आपका दिमाग शार्प हो जाएगा, आप हर फील्ड में मेडल जीतोगे। तो देखो आपको सारे नाम आ गए, बेरी शार्पलेस तो हो ही गया। शार्प बनने के लिए क्या पीना है? केरोसिन या क्लोरीन पीना है। जिसको जल्दी असर चाहिए केरोसिन पी लो, थोड़ा लेट असर होएगा क्लोरीन पी लो। तो यहां से नाम आ जाएगा आपका Caroline, kerosene, Caroline, kerosene, chlorine, Caroline. हो गया। अब केरोलिन पी लिया आपने तो आपका दिमाग शार्प हो गया, अब हर फील्ड में आप मेडल जीत रहे हो। तो मॉर्टन मेल्डाल से मेडल, मेडल। ऑप्शन में जब आप ये देखोगे ना, हम टेस्ट लगाएंगे तो आप देखना दस सेकंड के अंदर आंसर लगा दोगे। आप ऐसे हो जाओगे, आप क्वेश्चन ही नहीं पढ़ोगे, ऑप्शन देख के बता दोगे सारे ऑप्शन के, अच्छा ये तो उसको मिला, ये इसको मिला, ये इसको मिला, ये इसको मिला, पूछो क्या मांगता है। बस अगर वीडियो अच्छा लग रहा है, क्योंकि बहुत मेहनत की है, तो मेरी मेहनत को बेकार मत जाने देना, क्योंकि आप लोग वीडियो को सपोर्ट करोगे, शेयर करोगे तो मेरे को भी खुशी होती है, मेरे को भी और अच्छे अच्छे वीडियो बनाने का मन करता है। तो रेस्पॉन्स जरूर देना, शेयर जरूर करना। अगला हम देखते हैं, अब बात करते हैं कि फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार किसे मिला। तीन लोगों को मिला है, नाम है Alain Aspect, John F Clauser और एंटोन ज़िलिंगर, और इन्हें क्वांटम मैकेनिक्स के क्षेत्र में काम करने के लिए इस बार का फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार मिला है। अच्छा, जब भी हम फिजिक्स की बात कर रहे हैं तो देखो यहां से एक शब्द आप निकाल पा रहे हो, फिजिक। फिजिक का अर्थ होता है शारीरिक रूप। अच्छा मुझे बताओ, जब भी हमें किसी का शारीरिक रूप देखना होता है, यानी कि उसका फिजिक देखना होता है, तो बताओ कैसे देखेंगे? तो आप कहोगे बड़ा सिंपल है सर, उसके पास चले जाओ। मतलब आपका कहने का मतलब है कि अगर किसी का भी मुझे शारीरिक रूप देखना है तो उसके पास चला जाऊंगा और उसका शारीरिक रूप यानी कि उसका फिजिक देख पाऊंगा। जैसे कि आपको मेरा फिजिक देखना है, मेरा शारीरिक रूप देखना है तो मेरे पास आ जाओ, मुझे आपका फिजिक देखना है तो मैं आपके पास चल जाता हूं। जैसे किसी जानवर का फिजिक देखना है तो उसके पास चले जाओ। वैसे हम में से किसी ने भगवान को तो देखा नहीं है असलियत में, लेकिन असली में अगर भगवान का फिजिक शारीरिक रूप देखना है तो कैसे देख पाएंगे? या तो भगवान हमारे पास आ जाए या हम भगवान के पास चले जाए, उनके पास चले जाए। पास जाने से ही काम चलेगा?
उसी तरह से अगर मैं कहूं कि एलियन, जो एलियन होते हैं, अगर हमें एलियन का फिजिक देखना है, हम में से आज तक किसी ने एलियन को नहीं देखा असलियत में, तो अगर हमें एलियन को असलियत में देखना है तो कैसे देख पाएंगे? एलियन के पास चले जाओ, राइट। लेकिन एक बात ध्यान रखना, एलियन का पास जाना इतना आसान नहीं है, जिगर होना चाहिए, क्योंकि जान का खतरा है, एलियन ने मार दिया तो। लेकिन मैं अमरेंद्र बाहुबली यानी कि मैं एलियन के पास गया और उसका फिजिक देखा। जब मैंने उसका फिजिक देखा तो मैंने देखा वो तो हमारे जैसा ही है, बस छोटा सा अंतर है, उसके सर पे दो एंटीने हैं, या यूं कह दूं कि वो आंट की तरह लगता है। आंट होती है ना, ए एन टी, आंट, चींटी, उसके भी सर पे दो एंटीने होते हैं। तो एलियन कैसे दिखते हैं? आंट की तरह दिखते हैं, सर में दो एंटीने होते हैं उनके। ये लो, देख लिया एलियन का फिजिक, तो पे क्या वो। चलो फिर से बताओ, हमने क्या कहा? एलियन का फिजिक देखना है तो क्या करना पड़ेगा? उसके पास जाना पड़ेगा। जब हम उसके पास गए तो हमने देखा उसके सर पे तो एंटीने लगे हैं, आंट की तरह दिखता है। देखो मैं चीजों को समझाने में थोड़ा टाइम जरूर ले रहा हूं, या एक ही शब्द को या एक ही लाइन को बार बार रिपीट जरूर कर रहा हूं, क्योंकि मैं चाहता हूं अगर सिक्स्थ क्लास का बच्चा भी इस वीडियो को देखे तो उसे भी ये चीजें आराम से याद हो जाए। और मैं आपको इस तरह से याद करा रहा हूं, कहानी तो बहुत सारी बन सकती है, लेकिन हमें साथ में ये भी तो याद रखना है कि इनका संबंध, इस कहानी का संबंध किस क्षेत्र से है। तो जैसे कि एग्जाम में आया फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार किसने देखा, फिजिक्स से आप निकालोगे फिजिक, शारीरिक रूप। हमें किसी का शारीरिक रूप देखना है और किसका देखना है? एलियन का। एलियन का शारीरिक रूप देखना है, क्या करें? उसके पास जाओ, क्लोज जाओ, पास जाओ मतलब क्लोज चले जाओ, तो आप उसका शारीरिक रूप देखोगे। और जब हमने उसका शारीरिक रूप देखा, फिजिक देखा, तो हमने देखा उसके तो सर पे एंटीने हैं, आंट की तरह लगता है। तो देखो इसके नाम आपको ऐसे याद हो गए। जब आपके सामने ऑप्शन होंगे तो फटाक से आंसर लगाओगे आप दस सेकंड के अंदर अंदर। देखो तो कैसे देखा, L N aspect, L N, L N आ गया शब्द पकड़ में। एल एन के पास जाओ, पास मतलब क्लोज, क्लोजर जाओ, जॉन एफ क्लोजर। पास जाओगे तो कैसा है वो एलियन? आंट की तरह है, ए एन टी आंट, उसके एंटीने हैं। इंग्लिश में पढ़ लोगे तो ए एन टी आंट की तरह, चींटी की तरह, चींटी की सर पे दो एंटीने होते हैं। हिंदी में पढ़ोगे तो एंटोन, एंटीने आ रहा है यहाँ से। वो स्टोरी के बीच में मैंने आपको बताया था ना, एलियन के पास जाने के लिए जिगर होना चाहिए, तो वो यहीं से बताया था। जिगर रख सकते हो उसको भी ध्यान में, जिगर चाहिए, जान का खतरा है, जॉन को जान बोल दिया। वैसे इसको नहीं याद रखोगे तब भी हमारा काम चले। अच्छा, अब हम लोग टेस्ट लगाएंगे, उससे पहले कुछ बेसिक जानकारी दे दूं, कुछ स्टैटिक प्रश्न यहां से अगर आ जाए तो आप गलत नहीं करो। एक मिनट और सुन लो। जैसे कि नोबेल पुरस्कार किसकी याद में दिया जाता है? तो डायनामाइट की खोजकर्ता अल्फ्रेड नोबेल की याद में। आपने कहा छह क्षेत्रों में दिया जाता है, medicine, physics, chemistry, literature, economics और पीस में। लेकिन याद रखना ये जो पीस का है ये स्पेशल है, ये नॉर्वे में दिया जाता है, बाकी सारे स्टॉकहोम स्वीडन में दिए जाते हैं। कब से दिया जा रहा है? 1901 में पहली बार दिया गया था। लेकिन जो इकोनॉमिक्स का है ना वो 1968 में पहली बार दिया गया था, ये भी याद रखना।
वहीं अगर आपसे पूछे कि भारत में पहला नोबेल पुरस्कार किसे मिला था, रविंद्रनाथ टैगोर जी को मिला था 1913 में साहित्य का, गीतांजलि के लिए मिला था। और आखिरी बार अभिजीत बनर्जी को मिला था 2019 में इकोनॉमिक्स का मिला था उन्हें। और अगर आपसे पूछ ले कि सबसे कम उम्र में नोबेल पुरस्कार पाने का रिकॉर्ड किनके नाम है, मलाला यूसुफजई के नाम। 17 साल की उम्र में मिला था उन्हें पीस का, शांति का। और उल्टा पूछ ले तो कि सबसे उम्रदराज कौन है, तो जॉन बी गुड एनफ। अब हम लगाते हैं टेस्ट। चलो अब हम फाइनली जाकर के टेस्ट लगाते हैं। देखो हमारा पहला प्रश्न क्या है, 2022 का नोबेल शांति का पुरस्कार ये किसे मिला? तो मॉर्टन मेडल को मिला है क्या? नहीं, मेडल ये तो केमिस्ट्री का है। एंटोन ये भी फिजिक्स का है। स्वांति पावो, मेडिसिन खावो, ये मेडिसिन का है। तो एलिस, एलिस पैलेस, पैलेस वाले के पास शांति है। आंसर होगा डी। तो अभी आपने देखा ना, कोई सा भी नाम आपको दे दिया जाए तो आप पता लगा लोगे कि इसका संबंध किससे है, इसको कौन सा नोबेल पुरस्कार मिला है। जैसे कि ये प्रश्न देखो, मॉर्टन मेल्डाल को किस क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार मिला? तो मेडल से याद आ जाएगा आपको, केमिस्ट्री का मिला, क्योंकि केमिस्ट्री में ही आपने क्लोरीन या केरोसिन पिया था, उससे आपका दिमाग शार्प हुआ और आप मेडल जीतने लगे। तो ए ऑप्शन इसका राइट है। अगला देखते हैं। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा जल्दी जल्दी लगाएंगे ताकि वीडियो लेंदी ना हो। आप इनकी प्रैक्टिस कहाँ कर सकते हैं, आपके crack exam एप्लीकेशन पे क्विज बना करके मैंने अपलोड कर दी है। वीडियो अपलोड करने के पहले ही मैंने क्विज डाल दी है वहां पे, तो आप वहां पे इसकी प्रैक्टिस करना आराम से। देखो प्रश्न क्या पूछ रहा है, कैरोलिन आर बर्टोजी को किस क्षेत्र का नोबेल, तो कैरोलिन केरोसिन केमिस्ट्री का मिला है। अब पूछ रहा है एल एस बिलियात्स्की को किस क्षेत्र का मिला है, तो एल एस पैलेस, पैलेस में है शांति, शांति पीस का मिला है। अगला है एल एन, एल एन एस्पेक्ट को किस क्षेत्र का मिला है, एल एन, एल एन के पास जाएंगे, उसकी फिजिक देखने के लिए जाएंगे, तो फिजिक मतलब फिजिक्स का मिला है, भौतिकी। अगला प्रश्न है फिलिप डायब विग, डाय आ गया, लोग मार देते हैं एक दूसरे को पैसों के लिए, पैसे मतलब अर्थशास्त्र का मिला है इन्हें, इकोनॉमिक्स। अगला देखते हैं, स्वांते पाबो, शांते पाबो, मेडिसिन खाबो, मेडिसिन खाएंगे शांति पाएंगे, तो आंसर होगा मेडिसिन। अगला है के बेरी शार्पलेस, शार्प बनना है ना, दिमाग को तेज करना है, तो क्या केरोसिन पी लो या क्लोरीन पी लो, केमिस्ट्री से इसका संबंध है, केमिस्ट्री का मिला इनको। फिर है मानवाधिकार संगठन मेमोरियल, अच्छा इसको किसका मिला है, तो मेमोरी अच्छी होगी कब, जब आप शांत रहोगे। और शांत कब रह सकते हो, जब आप भीड़ भाड़ वाले के इलाके में रहोगे या शांत जगह पे रहोगे। शांत जगह वो आपको मिलेगी पैलेस में, तो शांति का मिला इनको।
अगला है जॉन एफ क्लॉजर। तो किसके पास जाना है? एलन के पास जाना है। क्यों जाना है? उसकी फिजिक देखनी है, फिजिक्स का मिला इनको। अगला है Annie Ernaux, anybody can do anything, anybody can dance, anybody can study. तो स्टडी यानी कि साहित्य का मिला इनको, एनी को। बढ़ते आगे। अगला है डगलस डायमंड। डाय से देख लो या डायमंड से देख लो, इसका तो आराम से लगा देगा हर कोई, पैसे से संबंधित है डायमंड, इकोनॉमिक्स, अर्थशास्त्र का मिला इनको। अगला देखते हैं centre for civil liberties. Liberty मतलब हमने देखा था स्वतंत्रता, और जो लोग फालतू टेंशन से स्वतंत्र रहते हैं वो लोग शांत रहते हैं। फालतू के टेंशन से आप स्वतंत्र रहोगे तो कैसे रहोगे? शांत रहोगे, वरना दिमाग में ये चलता रहेगा खचर पचर खचर पचर। तो शांति का मिला इनको। अगला है एंटोन जिलिंगर। अब अंग्रेजी में देखोगे तो आंट आ रहा है, तो एलन के पास गए थे, उसका फिजिक देखने के लिए वो हमें आंट की तरह लगा। हिंदी में भी आ रहा है आंट या एंटीने, कैसे भी आप समझ लो, उसके सर पे दो एंटीने थे, तो फिजिक्स से इसका संबंध होगा, फिजिक्स का मिला इनको। अगला देखते हैं। फिर है बेन बर्नानके, इनको किस क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार मिला? तो बैन कर दिया सरकार ने।
मतरा याद आया कि नहीं? आराम मारा भाई और बहनों, याद आया, आ गया याद, बैन कर दिया। अरे तो उत्तर बताइए, अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिला इनको। बढ़ते हैं आगे।
अब बताओ नोबेल पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? आपको बताए 1901 में। और गाइस देखो मैंने अपना प्रॉमिस पूरा किया, अभी एक आध प्रश्न और है, रुक जाओ, लेकिन बिल्कुल एंड में आ गया तो अब तो मैं बोल सकता हूं ना, मैंने अपना प्रॉमिस पूरा किया। देखो आज 10 तारीख है, 10 अक्टूबर, और आज के दिन इसका आखिरी नोबेल पुरस्कार मिला है अर्थशास्त्र का। और ये वीडियो मैं आज ही आपको बना करके दे रहा हूँ, पूरे यूट्यूब में आपको कल से वीडियो मिलना चालू हो जाएंगे। अब आप देख सकते हो मैंने कितनी मेहनत की होगी। जो बड़े बड़े यूट्यूब चैनल्स है जहाँ आप देखते हो या वगैरह, उनके पास टीम होती है, मेरे पास कोई टीम नहीं है। दो दिन से कोई खाने का पता नहीं, नहाया नहाया तक नहीं हूँ मैं, मेरी आवाज़ से अब लास्ट आ गया बिल्कुल। तो मैंने अपनी ईमानदारी, अपना वचन पूरा निभा दिया है। अब आप लोगों की बारी है, देखते हैं आप लोग कितने ईमानदार रहते हैं। अच्छा लगा तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करना, और लाइक नहीं करा तो लाइक कर देना, इसमें कंजूसी मत करना, सब कुछ फ्री का है तो कंजूसी मत करना। चलो अगला प्रश्न देखते हैं। अब आपसे पूछ रहे हैं कि नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिया जाता है। मतलब लास्ट आते आते एनर्जी बिल्कुल डाउन हो गई है। अब नहा धो करके खाना खा करके सोऊंगा मैं, क्योंकि हेडेक हो रहा है बहुत बुरा वाला। तो क्या पूछ रहे हैं कितने क्षेत्रों में? छः क्षेत्रों में दिया जाता है, आपको पता है। अगला और देख लेते हैं। अब आप बताओ इनमें से किसे रसायन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? रसायन यानी कि केमिस्ट्री। तो ऑप्शन में आप देखोगे तो आंसर मिलेगा ये कैरोलिन, केरोसिन, क्लोरिन। अच्छा, आप में से मुझे ज़रूर बताना कि आप में से कौन इस वीडियो को वेरी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, मतलब crack exam चैनल पे आप पहली बार आए और आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लेना। और मुझे बताना ज़रूर कि फर्स्ट टाइम हाँ आप इस चैनल पे आए हो, कैसे आपको इस चैनल के बारे में पता लगा, मुझे बड़ा अच्छा लगता है ये जान करके। तो बस आज के लिए काफ़ी है, आप कल की current affairs की क्लास में मिलते हैं। Thank you.